नमस्कार, आप देख रहे हैं Newz World India, आपके साथ मैं हूं काजोल नारायण। मुख्यमंत्री अरविंद केजरीवाल ने प्रेस कॉन्फ्रेंस में जानकारी दी है कि इस लड़ाई में जनता की मदद जरूरी है। हमने हर चीज जनता के सामने रखी है। दिल्ली में आज सबसे अधिक टेस्ट हो रहे हैं। हर रोज टेस्टिंग की संख्या को बढ़ाया जा रहा है। दिल्ली सरकार ने किसी से मौत के आंकड़े भी नहीं छुपाए। दिल्ली में कितने बेड्स, आईसीयू बेड्स और अस्पतालों के क्या हालात हैं, हमने जनता को बताया। अरविंद केजरीवाल ने कहा कि दिल्ली में हर रोज पच्चीस हजार के करीब केस आ रहे हैं। दिल्ली में बेड्स की भारी कमी हो रही है। दिल्ली के अस्पतालों में दवाई नहीं है, ऑक्सीजन नहीं है। दिल्ली का हेल्थ सिस्टम और ज्यादा मरीज नहीं ले सकता, इसलिए LOCKDOWN बहुत जरूरी है। दिल्ली सरकार ने बड़ा फैसला लिया है। दिल्ली में आज रात दस बजे से LOCKDOWN है। सोमवार सुबह पांच बजे तक छह दिन के लिए ये LOCKDOWN लगा दिया जाएगा। cm kejriwal और एलजी की बैठक में ये बड़ा फैसला लिया गया है। तो चलिए ऐसे में आपको बताते हैं कि इन छह दिन में किसको छूट मिलेगी और किसको नहीं। मेट्रो बस सर्विस चालू रहेगी, लेकिन उन्हीं लोगों को इनमें ट्रैवल करने की छूट मिलेगी जो जरूरी क्षेत्र से जुड़े हुए हैं। मेट्रो और बस में पचास फीसदी की क्षमता से लोग सफर कर पाएंगे। Petrol pump, LPG, CNG centre खुले रहेंगे। बैंक एटीएम खुले रहेंगे। दिल्ली में धार्मिक स्थल खुले रहेंगे, लेकिन किसी बाहरी व्यक्ति को प्रवेश नहीं मिलेगा। सभी mall, gym, spa, auditorium, assembly hall, entertainment park बंद रहेंगे। दिल्ली में रेस्टोरेंट में जाकर खाने पर पाबंदी होगी। होम डिलीवरी या टेक अवे की इजाजत रहेगी। अस्पताल, सरकारी कर्मचारी, पुलिस, जिलाधिकारी, बिजली, पानी, सफाई से जुड़े लोगों को कर्फ्यू में छूट मिलेगी। अगर किसी को अस्पताल जाना है, वैक्सीन लगवाने जाना है या किसी बीमार को बाहर ले जाना है तो उन्हें बाहर जाने की छूट होगी। दिल्ली में सभी प्राइवेट दफ्तरों में वर्क फ्रॉम होम किया जाएगा। सरकारी दफ्तरों में कुछ ही अफसरों के जाने की इजाजत होगी। प्रवासी मजदूरों को कोई समस्या ना हो, उपराज्यपाल ने इसके निर्देश दिए हैं ताकि अधिकारी अहम फैसला लें। Railway station, bus stand, airport जाने वाले लोगों को छूट मिलेगी। वीकली मार्केट को जोन के हिसाब से एक दिन में खोला जाएगा। स्थानीय अधिकारियों द्वारा इसकी सूचना दी जाएगी। अगर कोई शादी का कार्यक्रम है तो उसमें सिर्फ पचास लोगों को ही इजाजत दी जाएगी, लेकिन उसके लिए पास लेना अनिवार्य होगा। तो ये जानकारी आशा करती हूँ कि आपके लिए लाभकारी होगी कि कौन लोग इस LOCKDOWN के दौरान दिल्ली में बाहर जा सकते हैं, किन को छूट मिली है और कौन नहीं जा सकते। लेकिन Newz World India एक बार फिर आपसे अपील कर रहा है कि LOCKDOWN जो भी दिल्ली में रह रहे हैं वो LOCKDOWN का पालन करें। जो अन्य राज्य में रह रहे हैं वो सावधानी बरतें, अपने हाथों को सैनिटाइज करें, बार-बार धोएं और मुंह पर मास्क जरूर लगाएं। हो सके तो डबल मास्क लगाएं।